हाल ही में बॉलीवुड इंडस्ट्री का एक नाम पूनम पांडे ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया। उनका यूँ चले जाना उनके फैंस को झटका देता हुआ दिखाई पड़े रहा है। उनके फैंस हैरान हैं और कोई भी इस खबर को मानने को तैयार ही नहीं है कि पूनम पांडे अब हमारे बीच नहीं रही। अब ऐसे में हाल ही में आपको जानकारी दे दें कि केआरके की तरफ से एक को वीडियो को सोशल मीडिया पर साझा किया गया है, जिसमें पूनम पांडे दिखाई पड़े डेच रही है। गोवा में पार्टी चल रही है, जहाँ पर पूनम पांडे को देखा गया। वीडियो साझा शेयर करते हुए उन्होंने लिखा, actress Poonam Pandey was enjoying in a party just two days ago. तो वही फौरन ही जो है रोजिन खान का कमेंट आता है उस पर, और वो कहती हैं, मोस्टली अ फेक न्यूज़ है, सर्वाइकल कैंसर, वो भी टर्मिनल स्टेज पे, no one can sit in laugh, just spoke to me doctor, I can't believe this news, this news is totally asset and the fake news. आपको बता दें कि रोजिन खान की तरह से सर्वाइकल कैंसर पर उन्होंने एक पोस्ट को साझा कर दिया है तुरंत, जहाँ पर वो लिखती हैं, cervical cancer is mostly treatable and survival rate on a five years is sixty percent. I don't know if this news on Poonam is true but it is fake then one need to understand that publicity के लिए लोग करियर को भी यूज कर रहे हैं। There are 20 million cancer patient in India. Every cancer death में other cancer patient lose hope in life, so please on refrain from such things. It's not easy for person to work out terminal stage. Only cervical cancer terminal stage पर भी doctor can make you survive for few months. Just spoke to me doctor. अब ऐसे में उन्होंने तो माना ही नहीं, उन्होंने कहा कि ये न्यूज़ फेक है और ऐसा नहीं हो सकता है। मगर आपको जानकारी दे दें कि ये खबर फेक नहीं है, ये पुष्टि की हुई खबर है जो खुद पूनम पांडे के मैनेजर द्वारा साझा की गई है। फिलहाल आप इस खबर पर क्या कहेंगे, हमें अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताएँ। बाकी और भी ऐसी ही अपडेट्स पाने के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करें।